Hello students, how are you? Welcome to my YouTube channel Pankaj Physics Gulati. Students, आपको इस चैनल पर ना केवल graduation and post graduation physics के टॉपिक्स की सबसे आसान एक्सप्लेनेशन देखने को मिलती है, बल्कि आपको साथ के साथ ये भी बताया जाता है कि आपको एग्ज़ाम में क्या और कैसे लिख के आना है, ताकि आप सिर्फ एक VIDEO देख के ही अपने नोट्स बना सकें और एग्ज़ाम्स में बहुत अच्छे मार्क्स ला सकें। तो स्टूडेंट्स, आज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पाइए नोटिफिकेशन मेरी नई VIDEO का सबसे पहले। इसी कैटेगरी में आगे बढ़ते हुए आज हम बात करेंगे CLASSICAL MECHANICS के एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, जिसका नाम है bead sliding on a uniformly rotating wire in a force free space. Students, आज के इस VIDEO में हम क्या करेंगे, हम उस BEAD के लिए equation of motion फाइंड करेंगे जो कि स्लाइड कर रहा होगा एक स्ट्रेट वायर के ऊपर, और वो स्ट्रेट वायर यूनिफॉर्मली रोटेट कर रहा होगा FORCE FREE SPACE के अंदर। तो स्टूडेंट्स, एग्जाम्पल के लिए आप इस पॉइंटर को वायर मान लीजिए। ये वो वायर है जिसके ऊपर एक BEAD जो है वो स्लाइड कर रहा है। BEAD, BEAD क्या होता है? जो हम गले में माला पहनते हैं उसके अंदर जो मोती होते हैं, जिसको हम मनका भी बोलते हैं हिंदी में, वो BEAD होगा और वो इसके ऊपर स्लाइड कर रहा होगा। बट ये वायर जो है वो यूनिफॉर्मली रोटेट कर रही होगी कुछ इस प्रकार से, कुछ इस प्रकार से रोटेट कर रही होगी, और जिस प्लेन में ये रोटेट करेगी उसको हम मान लेंगे एक्स वाई प्लेन, और हम ये मान के चलेंगे कि ये वायर जो है वो जेड एक्सिस के अबाउट रोटेट कर रही है with uniform angular velocity. Means यहाँ पर ओमेगा जो है वो कांस्टेंट रहने वाला है इस यूनिफॉर्मली रोटेटिंग वायर के लिए। तो स्टूडेंट्स, आइए देखते हैं कि अगर एक टॉपिक आपको एग्जाम में पूछा जाता है तो आप इसमें डायग्राम क्या ड्रॉ करके आएंगे और इसकी थ्योरी में क्या लिख के आएंगे। तो स्टूडेंट्स, ये है हमारी वो स्ट्रेट वायर जिसके ऊपर BEAD जो है वो स्लाइड कर रहा है, और इस BEAD का हमें equation of motion निकालना है। और ये जो वायर है यहाँ से लेके यहाँ तक ये रोटेट कर रही है कुछ इस प्रकार से, ये रोटेट कर रही है कुछ इस प्रकार से। अगर मैं इसको यहाँ पर रख दूं तो ये इस प्रकार से रोटेट कर रही होगी एक्स वाई प्लेन के अंदर। तो ये होगी एक्स एक्सिस और ये होगी वाई एक्सिस, और ये जेड एक्सिस के अबाउट जो है वो यूनिफॉर्मली रोटेट कर रही है। और इसकी जो एंगुलर वेलोसिटी है रोटेशन की वो है ओमेगा, और किसी पॉइंट पर जो इस BEAD के एक्स वाई कोऑर्डिनेट्स होंगे वो हम मान लेते हैं कि वो एक्स और वाई होंगे, और किसी एक मोमेंट पर हम ये मान लेते हैं कि ये वायर जो है एक्स एक्सिस के साथ थीटा एंगल जो है वो फॉर्म कर रही है। तो डायग्राम में तो आप ये बना के आएंगे। आइए देखते हैं इसकी थ्योरी में आप क्या लिखेंगे। Consider a wire rotating in a force free space along Z axis in X Y plane. यहाँ पर हमें एक वायर लेनी है जो कि रोटेट कर रही होगी जेड एक्सिस के अबाउट एक्स वाई प्लेन के अंदर, और ये FORCE FREE SPACE में रोटेट कर रही होगी। हम यहाँ पर ये मान के चलेंगे कि BEAD के ऊपर ग्रेविटी का कोई भी अफेक्ट नहीं होगा, और साथ के साथ हम ये भी मान के चलेंगे कि BEAD और वायर के बीच में कोई भी किसी भी प्रकार की फ्रिक्शनल फोर्स एग्जिस्ट नहीं करेगी। ये दो अजम्पशंस हमें आज के टॉपिक में लेके चलनी पड़ेंगी, तभी हम इसकी equation of motion जो है वो ड्राइव कर पाएंगे। तो स्टूडेंट्स आइए आगे देखते हैं। Let M be the mass of the bead sliding on a uniformly rotating wire. यहाँ पर BEAD आना था तो हमने मान लिया कि एम जो है वो इस BEAD का मास है जो कि इस uniformly rotating wire के ऊपर स्लाइड कर रहा होगा। In order to derive equation of motion of the sliding bead, following two assumptions are taken. अगर हम इसकी equation of motion ड्राइव करना चाहते हैं स्लाइडिंग BEAD के लिए, तो हमें यहाँ पर दो अजम्पशंस लेनी होंगी। कौन कौन सी अजम्पशंस होंगी वो? There is no any frictional force involve between wire and bead. Wire and bead के बीच में किसी भी प्रकार की फ्रिक्शनल फोर्स नहीं होगी, पहले अजम्पशन ये होगी। Second, there is no effect of gravity on the motion of the bead. Bead के ऊपर ग्रेविटी का कोई भी अफेक्ट नहीं पड़ेगा, यहाँ पर यह भी अजम्पशन आपको लेके चलनी होगी। देखिए स्टूडेंट्स, अगर आप इस वायर के ऊपर एक BEAD को स्लाइड करवाते हैं और इस ये वायर जो है वो इस प्रकार से रोटेट कर रही होगी, तो BEAD किस तरफ जाएगा? BEAD जाएगा बाहर की तरफ ड्यू टू सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। जब लास्ट में हमें जो equation of motion मिलेगी तब हम देखेंगे कि जो एक्सेलरेशन होगा इस BEAD का वो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन होगा, जिसकी वजह से ये BEAD जो है वो बाहर की तरफ मोशन करेगा। तो आप यहाँ पर एरो भी लगा सकते हैं बाहर पॉइंट करता हुआ, which is showing that bead will move outwards. जैसे ये वायर जो है वो रोटेट कर रही होगी एक्स वाई प्लेन में अबाउट जेड एक्सिस, तो ये BEAD जो है सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन के कारण बाहर की तरफ मूव करेगा। तो स्टूडेंट्स, इसका जो मैथमेटिकल पार्ट है इस टॉपिक का वो हम डिस्कस करेंगे आने वाले सेक्शंस के अंदर। तो स्टूडेंट्स, अब हमें फाइंड करना है equation of motion for this bead which is sliding on a uniformly rotating wire in a force free space. तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, हमें यहाँ पर जो equation of motion ड्राइव करनी है वो ड्राइव करनी है with the help of Lagrange equation of motion. तो lagrange equation of motion को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको इस सिस्टम का lagrangian फाइंड करना होगा। और आप जानते हैं lagrangian क्या होता है। lagrangian जो है वो डिफरेंस होता है kinetic energy and potential energy of the system का। तो आप लिखेंगे यहाँ पर Lagrangian L for the system is given by, L जो होता है वो होता है difference of kinetic energy T and potential energy V, इसको हम फर्स्ट इक्वेशन दे देते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, ये जो BEAD है वो एक FORCE FREE SPACE में स्लाइड कर रहा है। हमारा सिस्टम जो है वो FORCE FREE SPACE में हमने कंसिडर किया है। अगर यहाँ पर कोई फोर्स ही एक्ट नहीं करेगी, चाहे वो ग्रेविटी की फोर्स हो चाहे वो फ्रिक्शनल फोर्स हो, वो हमने यहाँ पर एक्सक्लूड की है अपनी अजम्पशंस में, तो यहाँ पर जो पोटेंशियल एनर्जी होगी वो जीरो होगी। तो यहाँ पर v की जगह आप डायरेक्ट जीरो पुट कर सकते हैं क्योंकि v यहाँ पर जीरो होगा। अब काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी, ये v यहाँ पोटेंशियल एनर्जी को डिनोट कर रहा है, इस चीज का आप ध्यान रखेंगे। अब काइनेटिक एनर्जी निकालनी है हमें। अब वेलोसिटी वेक्टर जो है इस BEAD का वो इस डायरेक्शन में है, ये है वेलोसिटी वेक्टर v vector. इसके दो कंपोनेंट हम कर सकते हैं, एक होगा एक्स डायरेक्शन में we x component और एक होगा वाई डायरेक्शन में वी वाई कंपोनेंट। और we x को हम क्या लिख सकते हैं, we x को हम लिख सकते हैं dx by d t which is written as x dot. इसी प्रकार से वी वाई को हम क्या लिख सकते हैं, dy by d t, rate of change of y coordinate with respect to time, इसको हम लिख सकते हैं वाई डॉट। तो यहां पर जो काइनेटिक एनर्जी होगी वो होगी हाफ मास इंटू वेलोसिटी का स्क्वायर। वेलोसिटी यहां पर आपको दो लेनी होंगी, एक्स कंपोनेंट वाली भी और वाई कंपोनेंट वाली भी, v x square plus v y square. और यहां पर आप पुट कर दीजिए we x की जगह x dot plus v y की जगह वाई डॉट। तो इसको हम दे देते हैं थर्ड इक्वेशन। अब हमें x डॉट और y डॉट की वैल्यूज फाइंड करनी है, उनका स्क्वायर करना है, उनका सम करना है और यहाँ वैल्यू पुट करनी है, तो हमें lagrangian L मिल जाएगा। तो उसके पहले हमें x और y की वैल्यूज फाइंड करनी होंगी। X और y की वैल्यूज हम फाइंड कर सकते हैं ट्रायंगल ओ ए बी में से। अगर ये y है यहाँ से लेके यहाँ तक तो ये भी y होगा। तो from triangle O A B, from triangle O A B, तो हमें x निकालना है। तो हम x कैसे निकाल सकते हैं, अगर हम O से लेके B तक के डिस्टेंस को, जो कि है radial distance of the bead from this origin, उसको अगर हम R मान लें, तो यहां पर अगर हम कॉस थीटा निकालें तो कॉस थीटा क्या निकल के आएगा, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। बेस हमारा x है और हाइपोटेन्यूज हमारा r है, तो x की वैल्यू आ जाएगी r कॉस थीटा। तो इसका अगर हम डिफरेंशिएट करें ताकि हमें x डॉट मिल सके, तो हमें क्या मिलेगा, x dot will be equal to, यहां पर आपको u into v rule लगाना होगा, r as it is, cos theta का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, minus sine theta into theta dot plus cos theta as it is, r का डेरिवेटिव हो जाएगा r डॉट। तो ये x डॉट की वैल्यू आ गई जो कि निकल के आई है हमारे पास minus r sine theta, theta dot अलग है, plus r dot cos theta. तो x डॉट की वैल्यू तो आ चुकी है, इसको हम फोर्थ इक्वेशन दे देते हैं। इसी प्रकार से नेक्स्ट सेक्शन में हम क्या करेंगे, इसी ट्रायंगल में से साइन थीटा की वैल्यू निकाल के y की वैल्यू निकालेंगे और उसका डिफ्रेंशिएशन करके y डॉट की वैल्यू निकालेंगे नेक्स्ट सेक्शन के अंदर।
तो स्टूडेंट्स पिछले सेक्शन में हमने थर्ड और फोर्थ इक्वेशन जो है वो फाइंड कर ली थी। अब हम क्या करेंगे, ट्रायंगल ओ ए बी में से हमें क्या करना है, साइन थीटा की वैल्यू निकालनी है और साइन थीटा होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। परपेंडिकुलर है वाई और हाइपोटेन्यूज है आर। तो आप लिखेंगे from triangle O A B sine theta is equal to Y upon R, तो वाई की वैल्यू आ जाएगी R sine theta cross multiply करके। तो अब हमें इसको दोनों तरफ डिफ्रेंशिएट करना है, तो आपको क्या मिलेगा, y dot is equal to यहाँ पर u into we rule लगाना पड़ेगा, r as it is, sine theta का डेरिवेटिव क्या होगा कॉस थीटा, फिर थीटा का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा theta dot plus sine theta as it is और आर का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा आर डॉट। तो स्टूडेंट्स वाई डॉट की वैल्यू भी हमें मिल चुकी है, इसको हम दे देते हैं फिफ्थ इक्वेशन। अब हमें क्या करना है, x dot square plus y dot square की वैल्यू निकालनी है, तो आप लिखेंगे x dot square plus y dot square is equal to this term minus r sine theta theta dot plus r dot cos theta का स्क्वायर प्लस साथ में आपको इसका स्क्वायर करना होगा r cos theta theta dot plus sine theta r dot square. अब आपको यहाँ पर a plus B का होल स्क्वायर लगाना होगा और यहाँ पर a plus B का होल स्क्वायर लगाना होगा। तो देखते हैं आपको क्या मिलेगा, r square sine square theta dot theta dot square plus इसका स्क्वायर करेंगे तो आपको मिलेगा r dot square cos square theta minus two a b होगा यहाँ पर, two into r into sine theta into theta dot into r dot साथ में कॉस थीटा। तो यहाँ पर हमने ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगा दिया क्योंकि यहाँ माइनस था तो इसलिए यहाँ पर साइन माइनस का आएगा। अब यहाँ पर ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगाइए तो आपको क्या मिलेगा, plus r square cos square theta theta dot square plus sine square theta r dot square और साथ में plus two r cos theta theta dot sine theta और यहाँ पर मिलेगा साथ में आपको आर डॉट। तो स्टूडेंट्स ये दोनों टर्म्स जो है वो बिल्कुल सेम है, two r sine theta theta dot r dot cos theta, और ये भी बिल्कुल सेम है, साइन इनके ऑपोजिट है, तो ये टर्म्स जो है वो कैंसिल हो जाएंगे आपस में। और यहाँ पर देखिए आपको क्या मिलेगा, x dot square plus y dot square is equal to, इसमें से और इसमें से क्या क्या कॉमन आ रहा है, इनमें से r square theta dot square common आ रहा है, अंदर बचेगा sine square theta plus cos square theta, और इन दोनों टर्म्स में से इन दोनों टर्म्स में से कॉमन आ रहा है आर डॉट स्क्वायर, तो अंदर रह जाएगा यहाँ पर cos square theta plus sine square theta.
तो आप जानते हैं ट्रिग्नोमेट्री में sine square theta plus cos square theta one होता है, तो यहाँ से आपको मिल जाएगा x dot square plus y dot square की value r square theta dot square plus r dot square. तो स्टूडेंट्स ये वन हो गया और ये वन हो गया, तो इसको हम दे देते हैं इक्वेशन नंबर सिक्स। अब हम क्या करेंगे, x dot square plus y dot square की वैल्यू ये वाली यहाँ पर पुट करेंगे और फिर हम equation of motion find करेंगे इस BEAD के लिए नेक्स्ट सेक्शन के अंदर। तो स्टूडेंट्स पिछले सेक्शन में हमने x dot square plus y dot square की वैल्यू निकाली थी ये वाली, अब इसको यहाँ पर पुट करेंगे हम। तो आप लिखेंगे using six in three we get L is equal to half m और ब्रैकेट में यहाँ पर पुट कर दीजिए ये value r square theta dot square plus r dot square. तो स्टूडेंट्स अब हम क्या करेंगे, हाफ एम को दोनों टर्म से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपको मिलेगा L is equal to half m r square theta dot square plus half m r dot square. ये होगी हमारी सेवन्थ इक्वेशन। तो फाइनली हमने Lagrangian of the system find कर लिया है in terms of r and theta, जिसको हमने सेवन्थ इक्वेशन दिया है। अब हम लिखेंगे Lagrange's equation of motion जो कि होती है, the Lagrange's equation of motion is given by, जो बेसिक फॉर्म होती है Lagrange's equation of motion की वो ये होती है d by d t q L by q k dot minus curly L by curly q k is equal to zero, जहां पर क्यू के जो है वो जनरलाइज्ड कोऑर्डिनेट होता है। बट यहाँ पर हमारे पास जनरलाइज्ड कोऑर्डिनेट कौन होगा, यहाँ पर आर और थीटा में से कौन सा जनरलाइज्ड कोऑर्डिनेट होगा, आर होगा। क्यों? क्योंकि टाइम के साथ इस BEAD की जो डिस्टेंस होगा यहाँ से वो चेंज होता रहेगा, जैसे जैसे ये घूमता रहेगा एक्स वाई प्लेन में ये वायर uniformly रोटेट करता रहेगा, वैसे वैसे BEAD जो है वो स्लाइड करते हुए बाहर की तरफ जाता रहेगा। तो आर यहाँ पर टाइम के साथ चेंज होगा, जबकि थीटा जो है वो यहाँ पर कांस्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर हमने बोला है कि ये uniformly rotating wire है, मीन्स इसकी जो एंगुलर वेलोसिटी होगी ओमेगा जो कि होता है d theta by d t, वो कांस्टेंट होगी। D theta by d t क्या होता है, थीटा डॉट। ये कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी से रोटेट कर रहा है एक्स वाई प्लेन में, ये uniformly रोटेट कर रहा है, हमारे टॉपिक में मेंशन है। तो थीटा डॉट कांस्टेंट रहेगा, थीटा चेंज होता रहेगा टाइम के साथ, बट थीटा डॉट जो है वो कांस्टेंट रहेगा। तो हमें यहाँ पर जो Lagrange equation of motion लिखनी है वो आर की टर्म्स में लिखनी है सिर्फ। तो आप लिखेंगे d by d t curly L by curly r dot minus curly L by curly r is equal to zero. ये हमारी एट्थ इक्वेशन होगी। जहां पर क्यू के लिखा हुआ था इस basic form of Lagrange's equation of motion में, वहां पर हमने आर लिख दिया है। हम सिर्फ आर के टर्म्स में लिखेंगे क्योंकि थीटा डॉट जो होगा वो यहाँ पर कांस्टेंट होगा, क्योंकि ये uniformly rotating wire है। तो स्टूडेंट्स अब हमें क्या करना है, curly r L by curly r dot की वैल्यू फाइंड करनी है इस इक्वेशन से, और curly L by curly r की वैल्यू फाइंड करनी है इस इक्वेशन से, और वो वैल्यूज यहाँ पर सब्सटीट्यूट करनी है। फिर हम फाइनल रिजल्ट तक पहुंच जाएंगे और ये काम हम करेंगे नेक्स्ट सेक्शन के अंदर।
तो स्टूडेंट्स आइए आगे बढ़ते हैं। पिछले सेक्शंस में हमने एट्थ और सेवन्थ इक्वेशन लिख ली थी। अब हम क्या करेंगे, सेवन्थ इक्वेशन से curly L by curly R dot की वैल्यू निकालेंगे और सेवन्थ इक्वेशन से ही हम curly L by curly R की वैल्यू निकालेंगे, फिर वो वैल्यूज यहाँ पर पुट करेंगे तो हमें फाइनल equation of motion मिल जाएगी। तो आप लिखेंगे partially differentiating seven with respect to R dot. तो अगर आप सेवन्थ इक्वेशन को दोनों तरफ पार्शियली डिफरेंशिएट करते हैं आर डॉट के रिस्पेक्ट में तो आपको क्या मिलने वाला है, curly L by curly R dot. इसमें आर डॉट नहीं है इस टर्म में तो ये टर्म जीरो हो जाएगी, plus half M R dot square का पार्शियल डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा आर डॉट के रिस्पेक्ट में, टू आर डॉट, ये टू आगे आ जाएगा और टू से टू कैंसिल हो गया तो फाइनली आपको मिलेगा एम आर डॉट। तो curly L by curly R dot की वैल्यू आ गई एम आर डॉट, इसको हमने नाइन्थ इक्वेशन दे दिया। अब आप पार्शियली डिफरेंशिएट करेंगे सेवन्थ इक्वेशन को विद रिस्पेक्ट टू आर, तो हमें क्या मिलेगा, curly L by curly R is equal to, यहाँ पर आर वाली टर्म है तो आपको क्या मिलेगा, half M two R, R square का डिफरेंशिएशन हो जाएगा two R theta dot square, और यहाँ पर आर वाली टर्म नहीं है तो ये टर्म हो जाएगी जीरो, तो टू से टू कैंसिल, तो हमें मिल गया यहाँ से टू से टू कैंसिल हो गया तो हमें मिल गया यहाँ से एम थीटा डॉट स्क्वायर। तो अब हम क्या करेंगे, इन वैल्यूज़ को M R theta dot square मिलेगा, यहाँ पर आर भी आएगा, तो इसको हम टेंथ इक्वेशन दे देते हैं। तो नाइन्थ और टेंथ इक्वेशन से curly L by curly R dot and curly L by curly R की वैल्यू उठा के यहाँ पुट करेंगे तो हमें फाइनल रिजल्ट क्या मिलने वाला है। Using nine and ten in eight we get d by d t, d by d t curly L by curly R dot की वैल्यू है M R dot minus curly L by curly R की वैल्यू है हमारे पास M R theta dot square, M R theta dot square is equal to zero. अगर हम यहाँ से डी बाई डी टी हटाना चाहें तो हमें क्या करना होगा, आर के ऊपर एक डॉट और लगाना होगा, क्योंकि डॉट का मतलब ही फर्स्ट टाइम डेरिवेटिव होता है। तो यहाँ पर डी बाई डी टी हमें हटा के हमें मिल जाएगा एम आर डबल डॉट, क्योंकि एक डॉट पहले से था, एक डॉट डी बाई डी टी को हटा के मिल जाएगा, minus M R theta dot क्या है, थीटा डॉट है angular velocity of the uniformly rotating wire, तो थीटा डॉट की जगह हम ओमेगा लिख देंगे तो ये बन जाएगा ओमेगा स्क्वायर, क्योंकि स्क्वायर भी है ऊपर। तो यहाँ से एम आर डबल डॉट की वैल्यू आ जाएगी एम आर ओमेगा स्क्वायर, तो एम से एम कैंसिल अगर हम कर दें तो ये बन जाएगा R double dot is equal to R omega square. R double dot क्या है, double time derivative of displacement R, और मास इंटू एक्सेलरेशन क्या होता है, ये एक्सेलरेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है आर डबल डॉट। तो मास इंटू एक्सेलरेशन क्या होता है, फोर्स होता है, और फोर्स की वैल्यू कितनी आ गई है हमारे पास, एम आर ओमेगा स्क्वायर, जो कि और कुछ नहीं सेंट्रीपिटल फोर्स का ही फॉर्मूला है। तो मीन्स यहाँ पर BEAD के ऊपर सेंट्रीपिटल फोर्स लगेगी और ये जो आर डबल डॉट की वैल्यू निकल के आई है जो कि एक्सेलरेशन ऑफ the bead को रिप्रेजेंट कर रहा है, वो आर ओमेगा स्क्वायर निकल के आया और ये सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन का फॉर्मूला होता है। तो मीन्स ये जो BEAD है वो इस वायर के ऊपर स्लाइड करेगा ड्यू टू सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन, और जितना ज़्यादा आर होगा उतना ज़्यादा फोर्स लगेगी। मीन्स जैसे जैसे ये वायर रोटेट करती जाएगी, BEAD जो है वो आगे आगे मूव करता जाएगा और उसका आर जो है ओरिजिन से जो डिस्टेंस है वो बढ़ता जाएगा और उसके ऊपर फोर्स बढ़ती चली जाएगी और उसकी जो एक्सेलरेशन है वो भी बढ़ता हुआ चला जाएगा। तो जितनी ज़्यादा आपकी वायर लंबी होगी उतना ज़्यादा आपका BEAD की जो एक्सेलरेशन है वो उतना ज़्यादा होता जाएगा विद टाइम। तो स्टूडेंट्स ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम मानी जाती है CLASSICAL MECHANICS के अंदर। तो स्टूडेंट्स आई होप आपको आज का टॉपिक जो है वो अच्छे से क्लियर हुआ होगा। मिलेंगे किसी और important topic of CLASSICAL MECHANICS के साथ। Till then take care.